रिटेन प्लेयर्स के आखिरी वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Yoddhas and U Mumba के रिटेन प्लेयर्स के बारे में, कौन कौन से खिलाड़ी हो सकते हैं रिटेन PKL season 11 Auction से पहले। आइए इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले UP Yoddhas के साथ, फिर हम बात करेंगे यू मुंबा की। तो UP Yoddhas के एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में हमें तीन खिलाड़ी देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले गगन गौड़ा, फिर शिवम चौधरी एंड आखिरी में हितेश देखने को मिल जाएंगे। परफॉर्मेंस की बात की जाए तो गगन गौड़ा ने 13 मैचेस में 92 रेड पॉइंट स्कोर किए, वहीं पे शिवम चौधरी ने 8 मैच में 11 रेड पॉइंट्स एंड हितेश जो कि राइट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है, इन्होंने 17 मैच में 31 टैकल पॉइंट स्कोर किए। तीनों ही प्लेयर्स का एक्सपेक्टेड रिटेंशन सैलरी होने वाला है 9 से 10 लाख। अब बात करते हैं रिटेन यंग प्लेयर्स के बारे में, जिसे आप आरवाईपी भी कह सकते हो। तो तीन खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले हमें देखने को मिलेंगे सुरेंद्र गिल, जो कि एक अच्छे रेडर है। पिछले सीजन ज्यादा हमें खेलते हुए नहीं दिखे, सिर्फ 10 ही मुकाबला खेले एंड उन 10 मैच में इन्होंने 87 रेड पॉइंट स्कोर किया। अब तक 4 सीजन लगातार खेल चुके हैं UP Yoddhas के टीम से, रिटेन हो गए तो पांचवा सीजन खेलेंगे। परफॉर्मेंस ज्यादा अच्छा नहीं था, या फिर आप कह सकते हो कि ज्यादा मैचेस नहीं खेले तो इनका कैटेगरी डाउन होगा, कैटेगरी ए से कैटेगरी बी में आ सकते हैं। फिर हमें देखने को मिल जाएंगे आशु सिंह, जो कि राइट कवर पोजीशन के डिफेंडर है। इनका भी पांचवा सीजन हो सकता है अगर रिटेन होएगे तो। आ, देखा जाए तो इन्होंने 18 मैचेस में 20 टैकल पॉइंट स्कोर किया है, राइट कवर के डिफेंडर है एंड मुझे लगता है कि UP Yoddhas की टीम फिर से आशु सिंह के साथ जा सकती है। एंड एक लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन का डिफेंडर जो रिटेन होता हुआ दिख सकता है वो है सुमित सांगवान। वैसे तो इनका सीजन आप कह सकते हो बहुत ही बेहतरीन गया, 22 मैच में 61 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। कैटेगरी ए के डिफेंडर थे पिछले सीजन एंड इस बार भी कैटेगरी ए के डिफेंडर हो गए सुमित सांगवान। तो ये है आरवाईपी रिटेंशन। एंड अब बढ़ते हैं एलीट प्लेयर्स की तरफ, जिसे आप ईआरपी भी कह सकते हो। तो ईआरपी के अंडर हमें कौन कौन से प्लेयर्स देखने को मिलेंगे? सबसे पहले नितेश कुमार, जो कि राइट कॉर्नर पोजीशन के बेहतरीन डिफेंडर है, इनको UP Yoddhas की टीम रिटेन करेगी। अब तक UP Yoddhas की टीम से खेलते हुए आए हैं, पहले नॉमिनेटेड एनवाईपी, फिर एग्जिस्टिंग, फिर रिटेन यंग प्लेयर एंड अब बन चुके हैं एलीट प्लेयर। कैटेगरी बी के डिफेंडर थे एंड इस बार भी कैटेगरी बी के ही डिफेंडर हो गए। 16 मैचेस में 37 टैकल पॉइंट्स, परफॉर्मेंस थोड़ा डिसअपॉइंट किया है अगर हम कंपेयर करें पिछले आंकड़ों से, तो नितेश कुमार के साथ फिर से UP Yoddhas की टीम जा सकती है, ऐसा मुझे लगता है। अब आपको क्या लगता है कौन कौन से रिटेंशन में बदलाव आप देखना पसंद करोगे? क्या प्रदीप नरवाल रिटेन हो गए? मुझे नहीं लगता रिटेन हो गए। आपकी क्या राय है, आप कमेंट करके जरूर बताएगा। वैसे क्रिकेट वर्ल्ड की बात की जाए तो अभी इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे का सीरीज चल रहा है। आज सेकंड टी ट्वेंटी मैच है, थर्ड टी ट्वेंटी मैच आपको 10 जुलाई को देखने को मिल जाएंगे। इस सभी मैचेस के प्रेडिक्शन आपको Raja cricket analyst Telegram channel पे बेस्ट एक्यूरेसी के साथ देखने को मिल जाएगा। ना ही सिर्फ इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे टी ट्वेंटी के जो लीग चल रहे हैं उसके भी प्रेडिक्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देने वाला हूँ, जाइए बिल्कुल फ्री में आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो।
अब बढ़ते हैं यू मुंबा की तरफ, जो कि आखिरी टीम होगी। शुरुआत करते हैं सबसे पहले एग्जिस्टिंग एनवाईपीएस के साथ, तो हमें चार खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले सोमबीर गोस्वामी, फिर मुकिलन सनमुगम, फिर गोकुल कन्नन एंड आखिरी में हमें बिट्टू बनवाला देखने को मिल जाएंगे। चारों के चारों ही प्लेयर्स डिफेंडर्स है। परफॉर्मेंस की बात की जाए सोमबीर की, तो सोमबीर लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन का डिफेंडर है। 15 मैचेस में 44 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। मुकिलन ने 9 मैच में 14 टैकल पॉइंट स्कोर किए, जो कि लेफ्ट कवर के डिफेंडर है। गोकुल कन्नन राइट कवर के डिफेंडर है, जो कि 13 मैचेस में 19 टैकल पॉइंट स्कोर किए। And Bittu Banwala right corner के डिफेंडर है, 11 मैचेस में 20 टैकल पॉइंट स्कोर किए। तो चारों ही जो पोजीशन के डिफेंडर्स है इस बार रिटेन होते हुए दिख जाएंगे। कितने में रिटेन हो गए? 9 से 10 लाख के बीच में हमें रिटेन होते हुए दिख जाएंगे। बढ़ते हैं आरवाईपी की तरफ, जिसे आप रिटेन यंग प्लेयर कह सकते हो। तो आरवाईपी के अंडर मुझे नहीं लगता है कोई भी खिलाड़ी रिटेन होगा परफॉर्मेंस के थ्रू अगर यहाँ पे देखा जाए, लेकिन एक शिवम है जो रिटेन हो सकते हैं, पिछले सीजन आरवाईपी के अंडर रिटेन हुए थे। एंड जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया, आरवाईपी का 2 से 3 सीजन का कॉन्ट्रैक्ट होता है। अगर इनका 2 से 3 सीजन का कॉन्ट्रैक्ट नहीं पूरा हुआ है तो शिवम ऑटोमेटिक रिटेन हो गए। बात करते हैं एलिट प्लेयर्स के बारे में, जिसे आप ईआरपी कह सकते हो। तो सबसे पहले हमें अंडर ईआरपी रिटेन होते हुए दिख सकते हैं, वो है गुमान सिंह, जो कि बेहतरीन रेडर है। पिछले सीजन कैटेगरी बी के थे एंड इस बार कैटेगरी ए में आएंगे। क्यों आएंगे? परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन था। 18 मैचेस में एक रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। पिछले बार के ऑक्शन में गए थे एंड इनको एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके यू मुंबा के टीम ने वापस ले लिया 85 लाख में। तो प्राइस तो थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन मुझे लगता है कि यू मुंबा की टीम इनको रिटेन करेगी, या फिर एक और ऑप्शन है, ऑक्शन में भेज दे, कम पैसे में मिलकर एफबीएम से वापस टीम में ले सकती है। फिर हमें दूसरे खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे रिंकू शर्मा, जो कि राइट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है। पिछला सीजन इनका अच्छा नहीं गया था, इंजरी के कारण सिर्फ 9 ही मैचेस खेले एंड सर्जरी भी हुआ है, तो अब सर्जरी से वापस आएंगे एंड मुझे लगता है कि फिर से रिंकू पे भरोसा दिखाएगी यू मुंबा की मैनेजमेंट। एंड कैटेगरी ए में थे, ज़्यादा मैचेस नहीं खेले तो कैटेगरी बी में आ जाएंगे। 9 मैचेस में 28 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। पिछले सीजन रिटेन हुए थे 66.21 लाख में एंड इससे ज़्यादा पैसे या फिर इतना ही पैसा इनको इस बार रिटेंशन का मिल सकता है। आखिरी प्लेयर की बात की जाए तो आखिरी प्लेयर हो गए आमिर मोहम्मद जाफर दनेश, जो कि बेहतरीन ऑलराउंडर है। पिछले सीजन इनको यू मुंबा की टीम ने खरीदा था अड़सठ लाख में। कैटेगरी सी के ऑलराउंडर है एंड मुझे लगता है कि कैटेगरी बी में इस बार आएंगे। 20 मैचेस खेले, 20 मैचेस में 141 रेड पॉइंट्स एंड 7 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। तो ओवरऑल पहले सीजन में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया एंड मुझे लगता है कि आमिर मोहम्मद जाफर दनेश को यू मुंबा की टीम डेफिनेटली रिटेन करने वाली है। तो यह है यू मुंबा के रिटेंशन पिक्स एंड इसी के साथ जो सीरीज है वो हो चुका है खत्म। लेकिन वीडियोस आना बंद नहीं होगा, अभी और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे वीडियो अब आपको देखने को मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो।
एंड बाकी 10 टीमों के ऊपर वीडियो नहीं देखा तो 5 वीडियोस और है, मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, प्लेलिस्ट लेफ्ट साइड पे शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप पूरा प्लेलिस्ट देख सकते हो। एंड राइट साइड पे कब होगा ऑक्शन pro kabaddi season 11 का, उस पर भी वीडियो बनाया है, वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। मिलते हैं उसे वीडियोज में। Thanks for watching.